Hello friends, welcome to WSQ Tech What is web content? Web content writing क्या होती है? Web content क्यों लिखते हैं? Web content कैसे लिखेंगे? और अच्छा web content ऐसा लिखना कैसे लिखेंगे? जो यूजर्स होगे रहाब website के उपर आ रहे हो convert हो जाए या फिर जो आपका purpose है वो fulfill जल्दी हो जाए तो स्टार्ट करते हैं What is web content? Web content वो होता है जो आप website के पर इस पर content यूजर्स करते हैं जैसे कि आप homepage पर content यूजर्स कर लिए आपने about us के page पर content होगी आपने brand story बता दी और services के लग-लग page बताते हैं वहाँ पर services के बारे में बता दिया तो वहाँ पर जो content यूजर्स हो रहा वह होता web content web content का role क्या importance क्या है तो पहला जो importance है वो आपको information देने के लिए जैसे कि आप services के page दे समभले हैं कि आप IIT coaching की एक website बना रहे है website के लिए content लिख रहे है तो उस web page पर आपको बताएंगे इंफर्म करेंगे कि हमारी IIT website का website है हमारी एक coaching या online course वगेरा जो है offline course है जो भी है आप इंफर्म करेंगे उनको दूसरा optimize website for SEO जिसे website को आपको rank करना गूगल के उपर तो आप उस हिसाब से content लिखेंगे समली जी आपने IIT coaching in Delhi तो keywords वगर आपको कैसे उस करना है तो उस keyword के लिए website को optimize करना है तो जो keywords वगर होगे वह content के अंदर ही use होंगे then reach potential customers अच्छा ऐसी हो कर दिया website के उपर customers वगर रीच कर लिए आपने Google के तुरू या दूसरे search engines के तुरू तो वहां तक आप customer तक पहुंच गए then generate leads website के उपर customer आये वह उनको जैसे कि उन्हों आपकी course के लिए sign up कर लिया या फिर आपको call कर लिया inquiry के लिए तो lead generation होगी और आपको customers मिल गए तो यह web content के benefits है और rule है importance है कि क्यों web content लिखा जाता है then how to write web content page के लिए लिख रहे है आपको purpose पता होना चाहिए कि यह content क्यों लिख रहे for example आप IIT coaching के online course का page है तो आपको पता होना चाहिए कि यह किसके लिए है और क्यों लिख रहे है आप उस सब purpose पता होने के बाद आप audience को समझेंगे जैसे हमली कि हर business के अलग audience होती है और उनका अलग होता है age level भी सबका अलग होता है for example IIT coaching के अपसाइट है तो उनकी 10th, 11th, 12th students होता है audience कोई business के अपसाइट है तो दूसरे होते हैं कोई business to business कोगी तो उनकी अलग तो यह understand audience करना इसलिए ज़रूभी है जिस audience से उसका according आप tone and pitch को यूज़ करेंगे content के अंदर then computer research आपकी जो top competitors है market में उनकी upsides देखिए उन्होंने क्या किया strategy follow की है उन्होंने किस type का content लिखा एक बार कुछ idea ले लिजे और उनसे अच्छा content लिखने की कोशिश करेंगे then the content structure and outline जो आपना देख लिया understand कर लिया audience को purpose पता कर लिया research भी कर लिया तो अभी structure ready कर लिजी समझ लिए कि आप header part में आप क्या include करेंगे then आप service के बारे में बताएंगे service के benefits बताएंगे फिर आप features बताएंगे फिर आप FAQs लोकर include करने है testimonials case studies include करनी है proof read and edit content सारा लिख लिया आप उसको फिर दो तीन बार अच्छे से proof read कर लिया कोई errors होगा रिख जाता है समझ लिए आपने कोई extra comma उसका नमिस कर दिया या फिर full stop कहीं पर use नहीं किया या फिर फिर सब चीज़े कोई mistake रह गई हो तो उसको award कर लिए फिर editing में आप देख ली कोई grammar होगा रह गई है या फिर कोई sentence ऐसा लगा आपको कि यह तोड़ा effective नहीं है इसको में और अच्छा लिख सकता हूँ तो editing वाला part cover कर लिए कोई sentence ऐसा लग रहा है unnecessary है इससे और कुछ अच्छा लिख सकता हूँ तो editing करके फिर आप last process पहेंगे plagism check पहें इसका मतलब भी होता कि आपका जो website पर जो content आपने लिखा है वो कहीं से match तो नहीं कर रहा duplicate content तो नहीं है कहीं और website से copy किया वा तो नहीं है तो ऐसा हो जाता है मैसा कि आप कोई sentence या कुछ words लिख रहे है वो कहीं website से already कहीं लिखे हुए है तो पहले कुछ tools आता है plagism check के लिए उनमें जाके अपना website content जो आपने यहां से copy करना है आप paste करना और check करना है कि वो unique है कि नहीं है तो unique होने के बाद ही आपको proceed करना है अगर कुछ show कर रहा है कि copy content है उसको आपको change करना है ताकि वो pleasant free हो जाए देन कुछ writing की important tips देख लेते है lead the users to act जो आपके website पे audience आ रही है उनको कुछ action लने के लिए आपको persuade करना है for example IIT coaching के students आपके website पे आगे अब उनको आप action आपको inquiry करवानी उनसे उनको कुछ question पूछना तो call कर सकता है या अपनी form फिल करके आपनी inquiry को share कर सकता है आपके साथ या फिर course के लिए sign up के लिए उन्होंने तो ऐसी चीज़े करवाने के लिए उनको आपको persuade करना है content के तुरू then use bullet points and formatting bullet points से क्या होता कि आपके जो content है उसकी readability improve हो जाती है for example एक benefits आपको दिखारके benefits of our services तो साथ benefits दिखाने आपको साथ benefits अगर आप एक paragraph के अंदर लिखेंगे तो paragraph बहुत बड़ावसार हो जाएगा ऐसा type लगता है कोई पढ़ता नहीं है लिख दे आपको 1,2,3,4,5,6,7 तो और चोटे-चोटे sentence लिख दे 6-7 words के तो ज्यादा पढ़ने में आते हैं और उसमें को पढ़ते भी हैं तो इग्नोर नहीं होते content पढ़ने में आ जाता फिर then short sentences लिखने हैं sentences लिख रहे हैं वो चोटे-चोटे लिखने हैं बड़े-बड़े आप 20-30 words के sentence लिखने हैं कोई नहीं पढ़ता उनको फिर और पढ़ते तो यह बहुत बोरिंग सा content बन जाता फिर weak words होते हैं वो उनको avoid करना है आपको जैसे कि ऐसे words avoid करने जिनसे आप खुद users को convince करने में दिक्कत होती है for example जैसे आपने लिख दिया कि I think our services will help you grow your business तो उनको लगता है कि उनको sure नहीं है कि उनकी services उनको help करने में, grow करने में help करेगे कि नहीं करेगी, तो ऐसी चीज़े avoid करने आपको weak words concise and clear है आपको content के पूरा, छोटा-छोटा जो sentence लिख रहा है, आपको ऐसा नहीं कि unnecessary information आपने include कर ली, आपको जो भी आपका message या information देनी है वो clearly दीजिए then keywords SEO के लिए सबसे बड़ा importance है keywords का आपको जो SEO team दे रही है, चाहे client दे रहा है चाहे आप खुद अपनी website पर work कर रहे है तो keyword research करने के बाद उनको कैसे strategy के लिए वो देख लिजिए, जैसे कुछ keywords को आप headings में use करेंगे, कुछ को आप web content के अंदर जो paragraph लिख रहे हैं वहाँ पर use करेंगे, तो वो use करेंगे ऐसी जो के लिए अच्छा होता है then active voice ज्यादा यूज करनी है आपको, active voice और passive voice दूचीज होती है English में तो active voice ज्यादा यूज करना है impactful content आप create कर पाते हैं जैसे कि कोई sentence है कि our services will help you grow your business इसमें focus है वो our services पर है और इसको passive voice में अगर आप लिखेंगे तो your business will be grown by our services, तो our services जो focus से नहीं चलागए last word में आ रहा है तो effective content लिख नहीं पाता आप इसमें, active voice आपको ज्यादा यूज करना है और last में हम discuss करना है professional writing tips जो कि हर कोई हर website यूज नहीं करती है अगर ये यूज करेंगे आप तो आप उनको जल्दी outrank कर सकते हैं और उनसे अच्छा content क्रियेट कर सकते है तो first है inverted pyramid approach inverted pyramid approach में क्या होता है pyramid form structure आप ready कर लेते हैं कि आपको सबसे top में जो information लो include करेंगे जो most essential information आपकी ऐसी information जो कि user अगर एक उपर का paragraph भी या उपर का section भी अगर देखका चले जाए लेकि उनका web page पुनों ने क्या देखा कोई क्या service थी मेरे लिए क्या था तो उनको वो पता कर जाए फिर second आपको जो second primary information है जो कि अगर user पढ़े तो बहुत value मिलेगी लेकिन नई पढ़े तो भी ठीक है और सबसे last में वो ऐस information include करनी है जो user के ज़्यादा जरूरी नहीं है लेकिन आपको additional रखा है उन्होंने जैसे for example website faqs का section देखते है generally section को user नहीं पढ़ता लेकिन फिर भी रखते हैं कि अगर किसी को requirement पढ़ गई तो वहाँ पर उनको answer मिल जाएगा then include proof show don't tell आपको proof include करना है कि समभली आईट कोर्स दे रहे हैं आप online तो उनको आप दिखाये कि हमार कोर्स ऐसे आपको बता रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा लेकिन आप उनको अगर दिखायें जैसे कि आपने से दिखा दे कि हमार लास्टियर का यह कोर्स लेके चार्ज लड़कों ने या फिर चार्ज स्टुडेंट्स ने आइट एक्जाम करेक कर लिया तो उनको प्रूफ जिखाता है उनकी रैंकिंग दिखा दो कि फोर्थ और फिफ्फ रैंक पर इस्टुएंट्स आ गए थे आप प्रूफ दिखाने से क्या होता कि जल्दी वो क्रेडिबल बिल्द कर पाते है आप then strong call to actions जो कल to actions जो आप पर रहे है उनको यूजर्स को acting करने के लिए तो इस्ट्रॉंग यूज करने है ता कि आप जल्दी यूँशन अनको लीट जन्रेट कर पाए है उनको गर्ट कर पाए तो ऐसे कुछ चीज़े होती है वो क्या करती है रिडेबिलिटी इंप्रूब करती है आपके वेबसाइट की और एफेक्टिव कॉंटेंट करेट करने में हेल्प करती है जनरली क्या होता है कि कोई भी वेबसाइट वो क्रेट करता तो अपने सर्वीसेज वगरा कि बैनिफिट्स दिखाने लग जाता है कि समली कोई ओनलाइन कोर्स दे रहा तो बोलते है उसमें कि हाई क्वालिटी कोर्स है आपको पीडिएफ मुलेगी एबुक्स मिलेगी रैधर देन ये फीचर्स शो करना कि आप फोकस करना कि बैनिफिट्स क्या हो गया उन सब्रेंट को समली कि आपके सारे डाउट सोल हो करेगी और आप एक्जाम क्रेक कर पाएंगे तो बैनिफिट्स उनको दिखाई है तो यह था वेब कॉंटेन राइटिंग के बारे में थेंक्यू